साइट खबरों के लिए सब्सक्राइब करें फ्लेम मीडिया और उसके बाद बेल आइकन को प्रेस करें ताकि सबसे पहले आपको मिले एक्सक्लूसिव खबरें।
तो जब से प्रधानमंत्री Narendra Modi chief justice of India D Y Chandrachud के घर गणेश पूजा में शामिल हुए हैं, तब से ही मोदी के तमाम विरोधी तरह तरह की बातें कर रहे हैं। कई वकीलों ने भी इस पर सवाल उठाए, साथ ही साथ सीजेआई चंद्रचूड़ की निष्पक्षता भी सवालों के घेरे में आ गई। अब इन सब के बीच इसी गणपति पूजन की तस्वीरें देखकर उद्धव ठाकरे और संजय राउत भी बुरी तरह भड़क गए और न सिर्फ़ मोदी बल्कि सीजेआई पर भी कई तरह के गंभीर आरोप लगा दिए। तो क्या वाकई में मोदी का सीजेआई के घर गणेश पूजा में शामिल होना गैर कानूनी है? आखिर क्यों इतना भड़क रहे हैं उद्धव और राउत? आप भी देखिए और अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। तो शिवसेना यूबीटी अब भारत के मुख्य न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ की निष्पक्षता पर सवाल उठा रही है। पार्टी के वरिष्ठ नेता संजय राउत ने सीजेआई को शिवसेना से जुड़े मामलों से अलग होने की नसीहत तक दे डाली। राउत ने सवाल ऐसे समय पर उठाए हैं जब एक दिन पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सीजेआई के घर पर पहुँचे थे और गणेश पूजा में शामिल हुए थे। इसके अलावा कई वकीलों ने भी इस मीटिंग पर सवाल उठाए, जबकि बीजेपी इसे सिर्फ़ पूजा में शामिल होना करार दे रही है। खुद पीएम मोदी ने इससे जुड़ी एक तस्वीर सोशल मीडिया पर शेयर की थी। उन्होंने लिखा, सीजेआई न्यायमूर्ति डीवाई चंद्रचूड़ जी के आवास पर गणेश पूजा में शामिल हुआ। भगवान श्री गणेश हम सभी को सुख समृद्धि और अद्भुत स्वास्थ्य प्रदान करें। अब इस तस्वीर के सामने आने के बाद राउत ने पीएम मोदी के सीजेआई के घर जाने पर कई तरह के सवाल उठा दिए। समाचार एजेंसी एएनआई के मुताबिक राउत ने कहा, देखिए, ये गणपति जी का त्योहार है। प्रधानमंत्री अब तक कितने लोगों के घर गए हैं, मुझे जानकारी नहीं है। दिल्ली में कई स्थानों पर गणेश त्योहार मनाया जाता है, लेकिन प्रधानमंत्री मुख्य न्यायाधीश के घर गए और प्रधानमंत्री ने मुख्य न्यायाधीश के साथ मिलकर आरती की, जो कि अपने आप में बेहद अजीब है। राउत ने आगे कहा, भगवान के बारे में हमें इतना पता है कि अगर संविधान के रक्षक इस तरह के राजनेताओं से मिलेंगे तो लोगों को शक होगा ही, लोगों का शक गलत नहीं है। राउत ने आगे कहा, देश के मुख्य न्यायाधीश को इस तरह प्रधानमंत्री के साथ ऐसे करीब होकर बात नहीं करनी चाहिए। राउत ने कहा, पिछले तीन सालों से एक के बाद एक तारीखें दी जा रही है, एक अवैध सरकार चल रही है। एकनाथ शिंदे बनाम उद्धव ठाकरे का ये केस सीजेआई चंद्रचूड़ के पास ही है और इस तरह वो मोदी के साथ करीबी दिखा रहे हैं, जो कि अपने आप में गलत है। राउत ने आगे कहा, सीजेआई चंद्रचूड़ को महाराष्ट्र सरकार से जुड़े केस से हट जाना चाहिए। राउत ने कहा, मुझे ऐसा लगता है कि ऐसी परंपरा है कि ऐसे मामलों में अगर जज और पार्टी का कोई संबंध होता है तो वो खुद को केस से अलग कर लेते हैं। अब मुझे लगता है कि चंद्रचूड़ साहब को खुद को इससे अलग कर लेना चाहिए। संजय राउत के अलावा शिवसेना यूबीटी की प्रवक्ता प्रियंका चतुर्वेदी ने भी इस मुलाकात पर सवाल उठाए। चतुर्वेदी ने कहा, ठीक है, त्योहार के बाद उम्मीद है कि सीजेआई महाराष्ट्र पर सुनवाई और महाराष्ट्र में संविधान के अनुच्छेद 10 के उल्लंघन पर सुनवाई को ठीक तरह से करेंगे। अरे लेकिन चुनाव तो बस आ ही गए, ये अगले दिन के लिए स्थगित की जा सकती थी, लेकिन इस तरह से मिलकर उन्होंने साबित कर दिया कि उनके दिल और दिमाग में क्या है।
सिर्फ राजनेताओं ने नहीं बल्कि जाने माने वकीलों ने भी इस मुलाकात पर सवाल उठाए हैं। एडवोकेट प्रशांत भूषण ने भी पीएम मोदी के सीजेआई के आवास पर जाने पर सवाल उठाए। उन्होंने कहा, हैरानी है कि सीजेआई चंद्रचूड़ ने निजी मुलाकात के लिए मोदी को उनके घर आने दिया। इससे न्यायपालिका के लिए बुरे संकेत मिलते हैं। न्यायपालिका जिस पर कार्यपालिका से नागरिकों के अधिकारों की सुरक्षा की ज़िम्मेदारी है और ये सुनिश्चित करती है कि सरकार संविधान के दायरे में रहकर काम करे, लेकिन यहाँ तो सरकार और संविधान की निजी मुलाकात चल रही है जो कि न्यायपालिका के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। प्रशांत भूषण के अलावा एडवोकेट इंदिरा जयसिंह ने भी इस मुलाकात पर सवाल उठाए। इंदिरा जयसिंह ने सीनियर एडवोकेट कपिल सिब्बल को टैग कर एससीबीए से इस मुलाकात की सार्वजनिक रूप से निंदा करने की मांग की। उन्होंने कहा कि इसके चलते सीजेआई की स्वतंत्रता पर से भरोसा उठ जाएगा। हालाँकि बीजेपी इसे पूरी तरह सिर्फ़ गणेश पूजा करार दे रही है। बीजेपी प्रवक्ता शहजादा पूनावाला ने कहा कि गणेश पूजा में शामिल होना कोई अपराध नहीं है। शुभ समारोह, शादी और कार्यक्रम में कई मौकों पर न्यायपालिका और राजनेता मंच साझा करते हैं और इसी तरह मोदी ने अगर सीजेआई के घर जाकर गणेश पूजा की है तो इसमें गलत क्या है। अब कुल मिलाकर मोदी की सीजेआई के घर जाकर गणेश पूजा करना राजनेताओं के निशाने पर तो आ ही गया है, साथ ही साथ वकालत से जुड़े सीनियर एडवोकेट भी इस पर सवाल उठा रहे हैं। तो आपको क्या लगता है कि वाकई में प्रधानमंत्री का इस तरह से सीजेआई के घर जाना, उनके निजी आवास पर जाना, निजी मुलाकात करना, गणेश पूजा में शामिल होना क्या वाकई में गलत है? आपकी क्या राय है? आप भी कमेंट बॉक्स में जरूर दें और वीडियो को भी शेयर करें। तो कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने महाराष्ट्र में एक जनसभा को संबोधित करते हुए एक ऐसा बयान दिया है जिस पर भयंकर राजनीति शुरू हो चुकी है। कांग्रेस चीफ महाराष्ट्र सरकार की लाडली बहन योजना का विरोध करते करते कुछ ऐसा बोल गए जिससे उद्धव ठाकरे और शरद पवार को टेंशन होना तय है। खड़गे ने कहा, महाराष्ट्र में महिलाओं को दो हजार रूपए देने की एक योजना बनाई गई है। वो कह रहे हैं कि पैसे दो और महिलाएँ वोट देती है। क्या दो हजार रूपए में यहाँ महिलाओं का स्वाभिमान बिक रहा है? जो मोदी ने दो हजार रुपए में महिलाओं के स्वाभिमान को गिरवी रख लिया है। अब यहाँ पर खड़गे आलोचना तो सरकार की लाडली बहन योजना की कर रहे थे, लेकिन आलोचना करते करते खड़गे को पता ही नहीं चला कि वो कहाँ शब्दों की मर्यादा को भंग कर गए और दो हजार रुपए में महिलाओं के स्वाभिमान बिकने की बात तक कह गए। अब इस बात पर राजनीति शुरू हो चुकी है, क्योंकि महाराष्ट्र में इसी साल नवंबर में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, जिसे देखते हुए विरोधी दल इस बयान को महिला विरोधी बताते हुए कांग्रेस और महाविकास अघाड़ी को घेरने में जुट गए हैं। इसी साल कांग्रेस से शिंदे की शिवसेना में शामिल हुए संजय निरुपम ने खड़गे के बयान पर कांग्रेस को जमकर घेरा। निरुपम ने खड़गे के वीडियो को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर शेयर कर दिया और कैप्शन में लिखा कि ये बुजुर्ग कांग्रेस के अध्यक्ष हैं, लड़की बहन योजना का विरोध करते करते महाराष्ट्र की तमाम माताओं बहनों का अपमान कर रहे हैं। ऐसी गलिच्छ भाषा का इस्तेमाल खड़गे जैसे जातिवादी लोग ही कर सकते हैं। ये सब इनके डीएनए में भरा पड़ा है। निरुपम ने आगे लिखा कि कर्नाटक में राजनीति करने वाले कांग्रेसी और कर्नाटक की राजनीति से निकले कांग्रेसी वैसे भी महाराष्ट्र से और मराठी भाषी समाज से हमेशा नफरत करते रहे हैं। खड़गे महाराष्ट्र से नफरत करने वालों में सर्वोच्च शिखर पर बैठे हैं और इसीलिए वो महाराष्ट्र की महिलाओं का अपमान कर रहे हैं। निरुपम के अलावा बीजेपी के कई नेताओं ने भी खड़गे के इस बयान की आलोचना की और कहा कि संजय राउत जैसे लोगों के साथ रहोगे तो संगत का असर साफ नजर आ रहा है। जिस तरह संजय राउत की जुबान पर कंट्रोल नहीं है, संजय राउत अभद्र भाषा बोलते हैं, उसी तरह अब खड़गे जैसे उम्रदराज नेता भी अभद्र भाषा बोल रहे हैं और यहाँ पर महिलाओं के स्वाभिमान को गाली दी गई है, जो कि बीजेपी किसी भी कीमत पर सहन नहीं करेगी। अब महाराष्ट्र में आगामी विधानसभा चुनाव को देखते हुए शरद पवार और उद्धव ठाकरे को इस बयान से टेंशन होना तय है। तीनों दलों के बीच पहले से ही सीएम कुर्सी को लेकर दंगल जारी है। उद्धव ठाकरे फिर से सीएम बनना चाहते हैं, वहीं कांग्रेस और एनसीपी ये साफ कर चुकी है कि सीएम पद को लेकर स्थिति चुनाव के बाद नतीजों को देखते हुए साफ होगी। ऐसे में अब चुनाव से ठीक पहले मल्लिकार्जुन खड़गे के इस विवादित बयान ने महाराष्ट्र की राजनीति में भूचाल ला दिया है। कांग्रेस में तो कोहराम मचा ही है, साथ ही साथ महाविकास अघाड़ी में भी भूचाल आ गया है, क्योंकि खड़गे का बयान ठीक चुनाव से पहले आया है, वो भी महिलाओं का अपमान करने वाला, जो कि आने वाले चुनाव में कांग्रेस और महाविकास अघाड़ी को बहुत भारी पड़ेगा। तो आपका उम्र दराज खड़गे के इस बयान पर क्या कहना है? क्या खड़गे वाकई में आलोचना के चक्कर में अपनी मर्यादा को पार कर गए? आप भी खड़गे के इस बयान पर अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें और वीडियो को भी शेयर करें।